बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। देखिए, हमने पार्ट वन में पार्ट वन में हमने एक से पचास क्वेश्चन देखे थे और हमने तीन सौ क्वेश्चनों का टारगेट रखा है। आपके पेपर में सौ क्वेश्चन बनते हैं। मैंने आपसे कहा कि आप 85% प्लस लाएंगे, बिल्कुल लाएंगे। तो आपने अभी तक हमारी पीडीएफ को डाउनलोड नहीं किया है। पीडीएफ का लिंक हमारी वेबसाइट मिल जाएगा Paper Hacker dot in. आप कहोगे कहाँ से कैसे करना होगा सर डाउनलोड, तो सबसे पहले आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं Paper Hacker डॉट इन, या फिर मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है इस वेबसाइट का, देख लो Paper Hacker डॉट इन। आप करेंगे इस तरीके से वेबसाइट खुल जाएगी। थोड़े से आप नीचे जाइएगा, थोड़े से और नीचे जाएंगे। जैसे कि आप बीए में हैं तो ba 2nd semester पर टच कर देना, आप बीएससी में तो bsc 2nd semester पर, और बीकॉम में है तो bcom 2nd semester पर टच करिएगा। जैसे ही आप जिस में भी है, आप सेकंड सेमेस्टर में है तो टच करिएगा। और आपको देखो economics, यहाँ देखो, यहाँ लिखा है First Aid and Health, ये आपको यहाँ पर टच करके पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। बीए बीएससी बीकॉम के लिए कंपलसरी सब्जेक्ट होता है, आप यहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप डाउनलोड कर पाएंगे पीडीएफ को। तो आप सबसे पहले तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और टेलीग्राम चैनल को अभी ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि टेलीग्राम पर आपको मिल रहा है सब कुछ बेहतरीन तरीके से फ्री में। तो टेलीग्राम चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। करंट अफेयर आपको मंथली जो करंट अफेयर होती है वो आपको फ्री में दी जा रही है, जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए अब हम बात करेंगे एक बेहतरीन क्वेश्चन के बारे में, जो 50 क्वेश्चन हम पार्ट टू में देखने वाले हैं। आज वीडियो का पार्ट टू है जिसमें हम 50 क्वेश्चनों को देखेंगे। आपको मैंने तरीका बता रखा है क्वेश्चन पढ़ने का, पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे, आंसर पढ़ेंगे, क्वेश्चन को पढ़ेंगे, आंसर पढ़ेंगे। लेकिन जब हम एग्जाम में जाएंगे, जब एग्जाम देते रहेंगे तो क्वेश्चन के साथ साथ चारों ऑप्शन को पढ़ना है और एक को टिक लगा देना है, क्योंकि आपने जो बार बार रिपीट किया होगा वो आपको याद होगा। ध्यान से देखना, पहला क्वेश्चन मैंने ये बता दिया है कि जो अस्थि भंग होती है, अस्थि भंग जो फ्रैक्चर हो जाता है, अस्थि वाले होती है हड्डी, हड्डी का भंग हो जाना, टूट फूट जाना, ठीक है, होने की जो संभावना सबसे ज़्यादा किस अंग में होती है, तो आपको पता है, मैंने बताई थी भुजा में सबसे ज़्यादा भुजा टूटती है, जो हाथ होती है ये सबसे कमज़ोर हड्डी होती है जो आसानी से टूट जाती है, ठीक है, आप जानते हैं भुजा की, ठीक है, इस तरीके से आप कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो मोच। मोच का कारण क्या होता है बताइए। मोच कब आती है? मोच कहाँ आती है? जोड़ में। कहाँ आती है बेटा? जोड़ में आती है। अब कहाँ आती है, किसका कारण क्यों क्यों आती है? तो वो आती है स्नायु के टूट और खिंच जाने पर। मान लीजिए आपकी जो स्नायु का मतलब होता है जो मांसपेशियां, मांसपेशियां खिंच गई हैं या फिर टूट गई हैं, उस कारण से मोच आ जाती है। तो ऑप्शन नंबर में डी को लॉक लगा देंगे, ठीक है। मांसपेशी में चोट आना नहीं, चोट नहीं आना, खिंच जाना। अस्थियों, अस्थियां कभी नहीं खिंचती, हड्डी कभी खिंचती नहीं है, और अस्थियों में अपना स्थान हट जाता नहीं। मोच एक ऐसा है, हमारी जो मांसपेशियां होती है वो खिंच जाती हैं, वहां पर हमारी मोच आ जाती है। बड़े आसानी से आप याद कर पाएंगे। चलो दूसरा क्वेश्चन यहाँ बात करें, तीसरा क्वेश्चन है तिरपनवा क्वेश्चन देखिए, यहाँ कह रहा है खेल, जो खेल चोटों के पुनर्वास के लिए निम्नलिखित में से किस पद्धति का उपयोग किया जाता है। मतलब जो खेल में जो चोट लगती है वो पुनर्वास के लिए जो निम्नलिखित पद्धति का यूज किया जाता है वो कौन सी पद्धति है, वो है आपका देखो क्रिएटिव व्यायाम, ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे, ठीक है, जो क्रिएटिव व्यायाम होता है उसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसका उपयोग किया जाता है या फिर यूज किया जाता है। प्राथमिक चिकित्सालय आवश्यक क्यों होती है, मतलब प्राथमिक चिकित्सालय क्यों आवश्यक है। आपको मान लीजिए प्राथमिक चिकित्सालय किसे कहते हैं, प्राथमिक चिकित्सालय का मतलब होता है सबसे पहले प्राथमिक उपचार, चिकित्सालय को उपचार कह सकते हैं हिंदी में, हिंदी भाषा में, चिकित्सालय विज्ञान भाषा में कह सकते हैं, ठीक है। और जो एड होता है उसको हम इंग्लिश भाषा में कह सकते हैं। अब यहाँ ध्यान रखिए, यहाँ प्राथमिक चिकित्सालय आवश्यक है, क्यों है? आपको कोई विद्यार्थी के लिए, जी बिल्कुल, विद्यार्थी के, अध्यापक के लिए, माता पिता के लिए, सभी के लिए आवश्यक होता है। यदि आप बीमार हैं तो आप घर बैठे उसको ट्रीटमेंट करेंगे, यानी कि हॉस्पिटल लेके चल देंगे तुरंत। मान लो बुखार आ गया तो हॉस्पिटल पहुंच गया, ऐसा नहीं होता है। आपको आप खुद करके देखेंगे घर पे, यार मान लीजिए बुखार आया, अरे हो सकता है चलो काढ़ा बना दो, इसका बना दो, उसका बना दो, कुछ ना कुछ खिला पिला देते हैं ऐसे ही, या अभी ग्लो ले आओ, ग्लो से बुखार उतर जाता है। तो घर बैठे कुछ हम प्राथमिक उपचार करते हैं। अभी बुखार आया, रात में बारह बजे बुखार आ गया, तो रात में कोई हॉस्पिटल थोड़ी भागो तुम, तुम्हारे घर के पास में हॉस्पिटल थोड़ी है, पास में है तो कोई बात नहीं है, अब दूर है तो कैसे बात हो गए। आप खुद देखोगे कि इसको कैसे करो। कुछ लोग तो पता नहीं क्या क्या, मतलब कौन सा घोटा होता है वो पिला देते हैं, उससे बुखार होता जाता है। कुछ लोग पैरासीटामोल घर पे रखते हैं तो वो खुला देता है, ठीक है, दवाई अपने घर खुद से खिला देते हैं पैरासीटामोल, जब उतर जाता है हल्का हो जाता है, उसके बाद सुबह मॉर्निंग मॉर्निंग में जब दिन निकलता है दस बजे के बाद डॉक्टर बैठते हैं, उसके बाद में क्या होता है वहाँ ले आ जाता है। यही तो प्राथमिक उपचार चिकित्सा होती है, प्राथमिक उपचार मतलब जो पहले हमने की, हमने जो पहले की उसको पैरासीटामोल कुछ काढ़ा फाड़ा पिलाया, उसको ठीक किया, वो प्राथमिक चिकित्सा है, ठीक है, याद रखिएगा। तो उपरोक्त सभी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झटके के साथ बोझ उठाने से अधिक संभावना रहती है। अब मान लीजिए ये कोई पत्थर है, कुछ भी है, बड़ा है, आप आपको एकदम नहीं उठ रहा है वो चीज, आसानी से उठाओगे तो करके उठाओगे, ठीक है ना, पूरा जोर लगा दोगे, समझ रहे मेरी बात को। इसको दोनों हाथ से, दोनों हाथ से पकड़ के पूरा जोर लगा दोगे। अब एकदम क्या किया तुमने कि होगा झटके के साथ उठा लेता हूँ, एकदम उठाया तुमने, तो ऐसे तुम ऊपर को यहाँ उठा के लेके जाओगे यहाँ से, तो जो जो आपने एनर्जी वेस्ट हुई है, लेकिन इससे क्या होगा, आपकी जो जो आपके जोड़ है, जो हड्डियां हैं, वो मांसपेशियां हैं, उनमें क्या होगा, खिंचाव आ जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, पेशियों में क्या हो जाएगा, जो पेशियां हैं, मांसपेशियां, उसमें क्या हो जाएगा, खिंचाव आ जाएगा। खिंचाव तभी खिंचेंगी ना एकदम, हमने आसानी से उठ नहीं रहा था, हमने एक झटके से उठाया तो वो खिंचेंगी यार, खिंचेंगे ना, तो मांसपेशियों में खिंचाव की क्या संभावना रहेगी, खिंचाव आने की संभावना रहेगी। वहीं बात करें हेमा आ, कह सकते हैं हेमाटोमा जो होता है, मैंने ऊपर बताया था, हेमाटोमा होता है वो चोट होती है, एक चोट से रिलेटेड होता है हेमाटोमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खपचियां बांधी जाती हैं। खपचियों का मतलब है, मान लीजिए आपका ये हाथ है, ये तुम हो और ये आपका हाथ है, यहाँ से बीच में फ्रैक्चर हो गया, तो हम लोग क्या करते हैं, छोटी छोटी खपचरियाँ बांध देते हैं, मतलब लकड़ियाँ बांधते हैं, लकड़ी बांधते हैं। कुछ लोग गांव में देखा होगा इस तरीके से आगे पीछे सवाई से लकड़ी बांध के इधर से पट्टी बांध देते हैं कि ये हाथ सीधा रहे और जुड़ जाए, ये तो है। तो यह कह रहे थे देखो खपचरी, खपचरियाँ बांधी जाती हैं, तो वो है अस्थि भंग होने पर, मतलब कि अस्थि को टूट जाने पर, तब हड्डियों को टूट जाने पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूबे व्यक्ति को पानी से बाहर निकालने पर क्या होता है? आपको के गले, अब क्या उपरोक्त सभी भाई निकालने पर क्या करेंगे, पेट के बल लिटालेंगे, बिल्कुल सही है, पेट के बल लिटा लो उसको, ठीक है। और यहाँ जो गीले वस्त्र उतार देना, जो गीले वस्त्र है उसके उतार दो तुरंत, क्योंकि उसे क्या है, गर्मी की आवश्यकता होती है, एनर्जी की आवश्यकता होती है। और कृत्रिम कह रहा है जो कृत्रिम श्वास है वो देना चाहिए। कृत्रिम श्वास का मतलब है जो हम लोग सिलेंडर वाली ऑक्सीजन होती है उसको दो, यदि वो नहीं मिल पा रही तो वह अपने मुंह से फटाफट उसके मुंह में फूंक भरो, ठीक है, ओके। अभी करते हैं, ठीक है ना, समझ रहे हैं, ओके। अब यहां देखो, उसके बाद में क्या है, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया है, यहाँ कह रहा है खेलों में चोट कैसे लगती है। अब भैया तुम खेल खेल रहे हो तो चोट कैसे लगेगी आपको? उपरोक्त सभी के द्वारा कैसे, अज्ञात कारण के, हमें पता ही ना अज्ञाता के कारण। अज्ञानता का मतलब होता है हमें पता ही ना आ कैसे खेलेंगे खेल, मारना था इधर को लग गया इधर को, तो क्या है, चोट लगेगी। अपर्याप्त प्रशिक्षण मतलब क्या है, आपको किसी ने सिखाया नहीं, ठीक है। दोषपूर्ण तकनीकी मतलब आपको उस तकनीकी का खेलने का तरीका पता नहीं है, ठीक है। लापरवाही के कारण, और लापरवाही है आपको, मतलब खेल के प्रति आपको रुचि नहीं है और फिर भी खेल रहे हो, तो वो चीज़ है लापरवाही। तो उपरोक्त क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घावों के कारण उत्पन्न होने वाली प्रमुख समस्याएं कौन कौन सी है। जब आपको घाव हो जाता है, जब चोट लग जाती है, मान लीजिए हाथ में चोट लग के और घाव हो गया, तो उसमें प्रमुख समस्याएं कौन कौन सी होंगी? आप कहोगे भैया देखो आघात, कंपन, कंपन थोड़ी होगा भैया, दर्द और सूजन, देखो दर्द और सूजन की तो बात अलग की बात है, सूज थोड़ी जाएगा एकदम, चोट लगी घाव के कारण उत्पन्न हो जाएगा, आपको देखो रक्तस्राव होगा और उसमें क्या है, संक्रमण होने की, मतलब कि इन्फेक्शन होने की डर रहेगा, और इस वजह से क्या करते हैं, इन्फेक्शन ना हो, बेटाडीन, वो, वो बेटाडीन वगैरह और सेवलॉन डिटॉल से हम धोते हैं, एनएस वगैरह से धोकर पट्टी करते हैं, ठीक है, और डिटॉल से धोते हैं कि जो बैक्टीरिया लगे हैं इस पर वो हट जाए। उसके बाद में टीटी का इंजेक्शन लगा देते हैं, जिसे टिटनेस बोलते हैं, तभी तो हम एकदम प्रॉपर हो जाएंगे, क्लियर हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं रहती, कोई बीमारी नहीं रहती। तो ये पेशेंट को लगाया जाता है, वो आप, आप भी जानते हैं सभी लोग। यहाँ देखिए, यह कह रहा है नाक से रक्तस्राव होने पर, यदि आपको नाक से रक्तस्राव हो रहा है, नाक से खून निकल रहा है, तो आप सिर के, देखो यहाँ कह रहा है सिर के, सिर को पीछे की ओर और हाथों को आगे की ओर, ठीक है, लटका देना चाहिए। हाथ को देखो क्या है, मान लीजिए ये आपका सिर है, इस तरीके से आपके नाक में खून निकल रहा था, तो आपने सिर को क्या कर दिया, नीचे को लटका दिया, और जो आपके जो हाथ है सॉरी जो सिर, देखो सिर को पीछे की ओर, पीछे की ओर कर दिया, पीछे की ओर, और जो हाथ को नीचे लटका दिया, तो इससे क्या होगा, रक्तस्राव कैसा हो जाएगा, रक्तस्राव कम हो जाएगा, ठीक है, रक्तस्राव क्या जाएगा, कम हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको लटका देना चाहिए। अब देखो यहाँ एक होता है डिसलोकेशन, चोट संबंधित होती है, ठीक है, जो डिसलोकेशन चोट होती है वो जोड़ से संबंधित होती है, ऑप्शन नंबर बी को लोड करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रैक्चर। फ्रैक्चर का मतलब है हड्डी का टूटना या फिर भंग होना। ये क्या कहलाता है, ये अस्थि का टूटना कहलाता है फ्रैक्चर, सभी जानते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्रोम्बोसिस अवस्था होती है, किसकी होती है, तो वो होती है खोपड़ी में गहरी चोट। जब खोपड़ी में हमारी गहरी चोट लग जाती है तो उस पोजीशन को हम क्या कहते हैं, उसको हम थ्रोम्बोसिस अवस्था कहते हैं, ठीक है, पोजीशन बोलते हैं थ्रोम्बोसिस। कब, जब खोपड़ी में चोट लग जाती है, ठीक है, पैर के फ्रैक्चर को नहीं बोलते हैं थ्रोम्बोसिस, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो रहा है, यहां बोला गया है खेलते समय प्रिया कौन सी चोट लगती है, तो जब खेलते हैं तो कौन सी चोट लगेगी, आपको कोई मोच आ जाती है, बिल्कुल सही बात है, गुम्बी चोट लगती है, और रगड़न मतलब कि अब छिल वगैरह जाते हैं, जब कहीं टच हो गए तो रगड़ गई, छिल गई, तो ये क्या है, उपरोक्त सभी को हम लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है टूटते हुए व्यक्ति को, सॉरी <laughs> यहाँ कह रहा है डूबते हुए व्यक्ति को बचाने के लिए किस विधियों का प्रयोग करोगे। मान लीजिए कोई डूब रहा है तो उसको कौन कौन सी विधि का, तो आपको कोई पेट के बल लिटार का पानी निकालने की कोशिश करेंगे फटाक से, यही हुआ, पानी पिलाएंगे, यार पानी जब कोई डूब रहा है तो पानी थोड़ी पिलाओगे, दबा देंगे, उतने टाइम थोड़ी दवा थोड़ी दे सकते हो आप, पेट के बल उसको पानी भर गया पेट में तो वही तो निकालोगे पहले, तो उपरोक्त ऑप्शन नंबर हम ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल के माध्यम से किस की जाने वाली चिकित्सालय किस नाम से जानी जाती है, मतलब कि जल के माध्यम से कहते हैं वाटर थेरेपी, प्लाज्मा थेरेपी और पता नहीं राइस थेरेपी, कौन कौन सी थेरेपी होती है, तो ये वाटर थेरेपी हो गई, मतलब ये वाटर के द्वारा। अब वाटर का सूत्र क्या होता है, एच टू ओ, इसमें क्या होता है, हाइड्रोजन। आप याद करेंगे, हमेशा याद रहेगा, हमेशा क्या होता है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन होता है ना H2, hydrogen, तो हाइड्रो, हाइड्रोथेरेपी, हाइड्रोथेरेपी, इस तरीके से याद रहेगा कि जल के माध्यम से की जाने वाली चिकित्सालय को किस नाम से जाना जाता है, वो हाइड्रोथेरेपी के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें हाइड्रोजन होता है। जल में क्या होता है, जल में का जल का सूत्र क्या होता है, एच टू ओ, याद रहेगा हमेशा, कभी छूटोगे नहीं, कभी भूलोगे नहीं जिंदगी में, पक्का क्लियर हो गया। चलो यहाँ कह रहा है खिंचाव शरीर में कहाँ आता है, भाई खिंचाव कहाँ आएगा, पेशी में आएगा, मांसपेशी जो होती है भाई तो खिंचाव आएगा। चलो ऑप्शन नंबर बी को लॉक कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है, देखिए यहाँ कह रहा है, देखो राइस मैंने ऊपर बताया था आर आई सी एफ तुरंत उपचार का साधन है, तो वह गंभीर चोट होगा, मतलब जब चोट लग गई तो, तो आपको क्या करोगे, राइस का यूज कर लो, मैंने बताया था ऊपर ना भाई। यहाँ कह रहा है चोट, चोट लगने पर यदि रक्त बह रहा है तो आप क्या करेंगे? मान लीजिए आपको चोट लगी या किसी आपके साथी को चोट लगी, तो आपको रक्त रोकने के लिए क्या करोगे? बह रहा है तो आप क्या करोगे? रक्त का बहना रोकना चाहिए, ठीक है। मतलब चोट लग गई तो ये नहीं है कि डॉक्टर ऐसे कटा हुआ है लेके हाथ पकड़ के ले भैया बहुत खून लिख रहा है साहब, बाल्टी भर गई, तो ये थोड़ी कहोगे ना। तो आप जितना हो सकता है उसको रोकिए, रोकने की कोशिश करिए, कुछ लगाइए, पट्टी बांधिए, कपड़ा बांधिए, जो बांधना है बांधिए, चोट से बांध दीजिए, उसका ब्लड मत निकलने दीजिए वहां से, ठीक है। कटे हुए स्थान पर जोर से बांध दीजिए, रक्त को बहना रोकना चाहिए। उसके बाद है मोच का संबंध किससे होता है? तो अब मैंने आपसे ऊपर बताया था, जब टखने में दर्द से, मोच का संबंध किससे है? टखने से। तो सिर के दर्द से तो होगा नहीं, दांत के दर्द से, पेट के दर्द से नहीं होता। टखने में जो दर्द होता है, मान लीजिए कहीं हमारा हमारा कहीं जोड़ है, टखने का मतलब होता है जोड़, जहां जोड़ में दर्द है, जड़ कब जोड़ में दर्द कब होता है? जब वो मांसपेशियां खिंचखिंचाव जाती हैं, मोच आ जाती है तब। तो ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक चिकित्सालय कहलाती है। मैंने आपको बताया जो डॉक्टर से पहले तुमने जो चिकित्सालय दी, मानी पैरासीटामोल गोली दे दी, किसी को बुखार आ गया रात में, तो ये आपकी प्राथमिक चिकित्सालय है। देखो डॉक्टर से डॉक्टर के पहुंचने से पहले की गई चिकित्सा प्राथमिक चिकित्सा कहलाती है, मैंने आपको बताया था। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, यहाँ दुर्घटना स्थल पर दी जाने वाली चिकित्सा को क्या कहते हैं? दुर्घटना के स्थल पर मान लीजिए किसी का एक्सीडेंट हो गया, यहाँ एक्सीडेंट हो गया भाई, बाइक बाइक में लग रही, अब एक को बहुत गंभीर चोट लगी है, तो अब यहाँ एम्बुलेंस ही तो होगी, मतलब एम्बुलेंस को बुलाओगे तो दस पंद्रह मिनट लग जाएंगे, और एम्बुलेंस दस पंद्रह मिनट में तो हॉस्पिटल पहुंचाएगी, पाँच दस मिनट तो डॉक्टर को संभलने में लग जाएंगे, कोई को दूसरे को देखता होगा, एकदम थोड़ी थोड़ी देख लेगा, मतलब कि आधा घंटा तीस मिनट आपको लग जाएंगे। तीस मिनट में आप मर भी सकते हो, जिंदा भी रह सकते हो, भगवान जाने। अब यह दुर्घटना स्थल पर दी जाने वाली, अब वहां आसपास के लोग हैं तो आप क्या करोगे? तो आप प्राथमिक चिकित्सालय दोगे उसको, मतलब उसको पानी पिलाने की कोशिश करोगे, यदि चोट लगी है तो उसको खून रोकने की कोशिश करोगे, पानी पिलाओ उसको, ठीक है, और उसको चोट वगैरह जहां लगी है उसको बांध दीजिए, पट्टी वगैरह, ब्लड वगैरह ना निकले, और जो भी आपको प्राथमिक चिकित्सालय देनी है वहां दीजिए और उसको हॉस्पिटल में भर्ती करा दीजिए। ये कहलाती है प्राथमिक चिकित्सालय, दुर्घटना के पहले देने वाली। यहाँ डूबने पर क्या होता है? डूबने पर क्या होता है? मान लीजिए आप डूब रहे हैं तो क्या होगा? श्वसन प्रक्रिया अवरुद्ध हो जाती है, मतलब कि सांस जो आप ले रहे हैं ना फेफड़े द्वारा, जो सांस ले रहे हैं ना फेफड़े से, वो क्या हो जाती है? वो बंद हो जाएगी, क्योंकि फेफड़े में पानी घुस जाएगा जब आप डूब जाएंगे तो फेफड़े और पेट में पानी भर जाता है, फेफड़े में पानी भर जाएगा और साथ ही साथ जो आपका पेट होगा, स्टोमच होगा, उसमें भी पानी भर जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ क्या होने वाला है, मृत्यु की संभावना अधिक रहती है, मतलब पेट में सब में पानी भर गया, ऑक्सीजन जा ही नहीं रही है, ब्लड चल ही ना रहा है, दिल धड़क ना रहा है, तो क्या हो जाएगा, अब मरने की संभावना ज्यादा होगी। ऐसे कुछ ऐसी पोजीशन आती है तो तुरंत आप उसके पेट बल्कि लिटाल कर उसके पेट को दबाइए और उसका पानी निकलवाने की कोशिश करिए फटाफट पेट से, और उसके बाद में ऑक्सीजन देने की कोशिश करिए, मुंह से फूंकिए, कुछ करिए, उसको ऑक्सीजन दीजिए, ठीक है। उपरोक्त सभी को लॉक करिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक चिकित्सालय बॉक्स में होता है, तो प्राथमिक चिकित्सालय में होता है, क्या होता है? तो आपको उपरोक्त सभी, देखो पट्टियां भी होती हैं, दवाइयां भी होती हैं, कैंची भी होती है, प्राथमिक चिकित्सालय कहलाता है। बॉक्स जो आप यदि प्राथमिक चिकित्सालय बॉक्स लेंगे, प्राइमरी एड्स बॉक्स लेंगे, तो उसमें यही होता है कि भाई पट्टियां भी होंगी, दवाई भी होंगी, कैंची भी होंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है श्वसन किस प्रकार की होते हैं? तो बेटा श्वसन दो प्रकार का होता है, एक ऑक्सी शोषण और अनॉक्सी शोषण। आपको पता है श्वसन के कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार, एक ऑक्सी शोषण, एक अनॉक्सी शोषण, ठीक है। यहाँ क्या है, श्वसन नली में क्या कहा जाता है? श्वसन जो नली होती है जिसे बिन पेन बोलते हैं, उसको क्या कहा जाता है? तो आप कहेंगे उसे बोला जाता है, श्वसन नली को क्या कहा जाता है? वो कहा जाता है ट्रैकिया। क्या कहा जाता है? ट्रैकिया के नाम से जाना जाता है, फेफड़ों के नाम से नहीं जाना, ट्रैकिया, लेवन नाक के नाम से नहीं, ट्रैकिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाक नली जो श्वसन नली की लंबाई क्या होती है? मतलब श्वसन जो सांस हम लेते हैं इस नली की लंबाई कितनी होती है? यहाँ फेफड़े लगे होते हैं और यहाँ ये, ये आपका नाक लगी होती है, ठीक है, जैसे, और यहाँ आपके ये है आपकी श्वसन नली। अब ये कह रहा है, अब भैया आपसे पूछ रहा है कि श्वसन नली की लंबाई कितनी होती है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो लंबाई होती है वो चौदह सेंटीमीटर होती है। कितनी होती है? चौदह सेंटीमीटर। नीचे जाइए, मनुष्य में श्वास की प्रक्रिया होती है, मनुष्य में जो श्वसन की प्रक्रिया होती है वो कितनी होती है? तो आप कहोगे वो होती है नासिका द्वारा, तो नाक के द्वारा होती है। जो सांस लेते हैं आप नासिका द्वारा होती है, नाक के द्वारा होती है, ठीक है, नासिका द्वारा, ना गुहा द्वारा नहीं होती है, फेफड़ों द्वारा नहीं, नाक नहीं, नासिका द्वारा होती है, नासिका याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अंग रक्त में ऑक्सीजन मिलाता है? तो बेटा फेफड़ा मिलाता है, क्योंकि जब हम ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं, ऑक्सीजन को हमने ग्रहण किया, फेफड़े के पास पहुंची और फेफड़े ने सीधे हार्ट को दे दिया, भैया लीवर को लो भगा, इस ऑक्सीजन को मिलाओ, कारण तुम्हारा करने काम है, ठीक है, ये चीज है। हमें हमेशा कह रहा है, हमें हमेशा सांस लेनी चाहिए फेफड़ों से, बेटा कभी मुंह से सांस मत लिया करो, ठीक है, आवश्यकता पड़ने पर मुंह से सांस ली जाती है, वरना फेफड़े से सांस लो क्योंकि वो छन के जाएगी, क्योंकि हमारे नाक में जो बाल होते हैं उनसे जो भी बैक्टीरिया होते हैं उस पर जो चिपक जाते हैं, धूल के कण होते हैं वो चिपक जाते हैं, बाकी सांस सही जाती है। बाकी मास्क का यूज करो हमेशा। यह कह रहा है हृदय स्तर होता है तो छाती में, मतलब हृदय कहाँ होता है, स्तर का मतलब होता है कहाँ होता है, पोजीशन क्या है, तो छाती के अंदर, छाती में, मस्तिष्क के अंदर नहीं होता, गुहा के अंदर, पेट के अंदर नहीं होता, छाती में होता है, सीने में। जो सीना है हमारी, जो ये हमारी वो है, मान लीजिए ये पसलियां हैं, पसलियों के अंदर यहाँ धरा होता है लीवर, सॉरी हार्ट, ठीक है, और लीवर हमारा इस साइड में होता है, इसमें स्टोच, स्टोमच होता है, मतलब कि अग्नि अमाशय कहते हैं इसको। और ये आपकी छोटी आंत हो गई, उसके बाद ये बड़ी आंत हो गई, और यहाँ जो होता है वो पेंक्रियाज होता है, ठीक है, लैंगरहैंस की धूपिका यहीं से स्रावित होती है, और यहाँ इसका पित्ताशय स्रावित होता है, मतलब पित्त पित्ताशय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ कह रहा है श्वसन नलिका की लंबाई कितनी होती है? तो श्वसन नलिका की जो लंबाई होती है, श्वसन नलिका मैंने आपको बताया था, श्वसन नलिका की जो लंबाई होती है वो होती है हमारी दस से ग्यारह सेंटीमीटर, नोट करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन तंत्र बना होता है, तो श्वसन तंत्र जो बना होता है वो किसका बना होता है? तो आपको पता होगा कार्टिलेज का बना होता है श्वसन तंत्र। जो हमारा सॉरी स्वर तंत्र की बात की, सॉरी सॉरी सॉरी, यह मैंने ध्यान नहीं दिया, ये ध्यान आ रहा था। ये देखिए, ये बोला गया है जो स्वर तंत्र होता है, यंत्र होता है, स्वर यंत्र का मतलब होता है जहां से हमारे जो कंठ है, कंठ से जो हमारी जो आवाज़ें निकलती हैं, ये जो बीच में जो टंगा होता है आपने देखा होगा, और जो हम आवाज़ें निकालते हैं जिस तरीके से अलग अलग, तो जो बोला गया है जो स्वर यंत्र है बना होता है किससे, वो कार्टिलेज से बना होता है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। अस्थि से नहीं होता, हड्डी नहीं होती, मांसपेशियाँ नहीं होती है, वो होती है हमारी क्या होता है, कार्टिलेज, कार्टिलेज का बना होता है, याद रखिए इसका कार्टिलेज का बना होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला क्या गया है, यहाँ क्या है, श्वसन प्रक्रिया में क्या होता है? तो श्वसन प्रक्रिया में क्या होता है, तो उसमें ऑक्सीजन को ग्रहण करना और कार्बन डाइऑक्साइड को निकालना, ये क्या होता है, ये हमारा श्वसन प्रक्रिया कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन श्वसन तंत्र का अंग है? तो कौन सा इसमें श्वसन तंत्र का अंग है? तो आपको फेफड़े भी होते हैं, नाक द्वारा सांस लेते हैं, और साथ ही साथ जो आप जानते हैं जहां से ली जाती है, हेल्प करती है, फेफड़ों तक पहुंचाती है, वो उसे हम ट्रैकिया बोलते हैं, ठीक है, नली को क्या कहते हैं, ट्रैकिया बोलते हैं। तो ये तीनों हो जाएगा, उपरोक्त सभी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन नली के छल्ले किस प्रकार के होते हैं? तो श्वसन नली के छल्ले वो सी प्रकार के होते हैं। कैसे होते हैं बेटा? सी प्रकार के। श्वसन जो नली होती है उसमें इस तरीके के छल्ले होते हैं, ऐसे करके पड़े हुए, तो ये कैसे होते हैं? सी प्रकार के होते हैं। सी तो है ये ऐसे करके, हाँ। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, यह कह रहा है मानव के श्वसन क्रिया आरंभ होती है। तो मानव की जो श्वसन क्रिया आरंभ होती है वो नाक से होती है, क्योंकि नाक के द्वारा हम सांस लेते हैं, उसके बाद में नलिका में जाते हैं, ठीक है, उसके बाद में यहाँ फेफड़ों में, और फेफड़ों से सीधे हमारे ब्लड सर्कुल में ऑक्सीजन का संरक्षण हो जाता है। यह बोला गया आरक्यू का क्या अर्थ होता है? आरक्यू होती क्या है? देखिए आरक्यू क्या होती है, आरक्यू होता है छोड़ी गई कार्बन डाइऑक्साइड और ली गई ऑक्सीजन का अनुपात। मान लीजिए आपने कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ा है और ऑक्सीजन को लिया है, ये आप जो देख रहे हैं ये आरक्यू के अंतर्गत रखा जाता है। ये सूत्र हो गया आरक्यू का, देख लो, आरक्यू बराबर कार्बन डाइऑक्साइड बटे ऑक्सीजन, ठीक है। ये क्या हो गया, ये छोड़ी गई है और ये ली गई है, ठीक है, ये अब्सॉर्ब की गई है, ये डाउन की गई है, ओके। अब यहां देखिए, यहां बोला गया है फेफड़े कहां होते हैं, तो फेफड़े छाती में होते हैं, ये भी आपको पता होगा। हार्ट और दिल, जिसे कहते हैं ना दिल और फेफड़े, हाँ ये क्या छाती के अंदर के होते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाएं फेफड़े में कितने भाग होते हैं? तो बेटा दो भाग होते हैं, बाएं फेफड़े के दो भाग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए बाएं, या अगर कौन सा श्वसन अंग नहीं है, तो बेटा फेफड़ा तो श्वसन अंग है, सांस लेते हैं, श्वसन नलिका भी है, लेकिन नास गुहा भी है। लेकिन जो आप देख रहे हैं ग्रास नली, ग्रास नली का मतलब होता है जहां से हम खाना खाते हैं, भोजन हमारे स्टोमच में जाता है, वहां की बात कर रहा है, तो ये नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अंग हृदय से रक्त को शरीर के अन्य भागों ले जाता है? मतलब कौन सा अंग है जो हार्ट से रक्त को अन्य भागों में ले जाता है। तो रक्त जब भेजता है ना, सॉरी, जो हार्ट भेजता है, हमारा जो दिल जो भेजता है हमारी बॉडी में, वो शुद्ध रक्त बहता है। जब शुद्ध रक्त, क्योंकि उसने छाना और हमने पंपिंग कर दिया, तो उसमें धमनी द्वारा, तो किसके द्वारा? धमनी द्वारा। और शिराओं में कैसा रक्त बहता है? अशुद्ध रक्त बहता है, वो लाने का काम करता है, ठीक है, और धमनी भेजने का काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक बार सांस लेने की प्रक्रिया कितने सेकंड में पूरी हो जाती है? तो पांच सेकंड में। हमने एक बार सांस ली और निकाल दी, वो पांच सेकंड में हो जाता है। इसी बार में हम एक मिनट में अठारह, पंद्रह से अठारह बार सांस लेते हैं, आप सभी को पता होगा, ठीक है। चलो, कभी कभी पूछ लेता है एक क्वेश्चन, मैं आपसे पूछ रहा हूं, एक कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना कि किस टाइम हमारी सांस चंद सेकंडों के लिए, मतलब कुछ समय के लिए रुक जाती है। हमारी सांसें और धड़कन, सांसें और धड़कन, यह कह सकते हैं एक पॉइंट ऐसे बनता है कि आपका दिल का धड़कना कुछ समय के लिए बंद हो जाता है, वो कौन सी पोजीशन होती है, किस स्थिति में हो जाता है, मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। यह कह रहा है श्वसन में रुधिर का कौन सा घटक, कौन सा घटक कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करता है? श्वसन में रुधिर का कौन सा घटक कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करता है? तो आप कहोगे आरबीसी, आरबीसी, जिसे हम लाल रुधिर कणिकाएं कहते हैं, रेड ब्लड सेल्स बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यह बोला गया है श्वासवास से बाहर निकलने वाली ऑक्सीजन की मात्रा, सॉरी बाहर जाने वाली वायु में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है? मान लीजिए जो बाहर से जाने वाली, मतलब जो श्वसनवास में बाहर से अंदर को जा रही है, यहाँ ये ऑक्सीजन है वायुमंडल में, ये हमारी नाक के द्वारा फेफड़ों में जा रही है, ठीक है, ये फेफड़ों में जा रही है, ठीक है, इसके द्वारा, तो ये इसमें जो फेफड़ों में जा रही है वो कितने परसेंट ऑक्सीजन जा रही है? तो आप हो गए सोलह परसेंट ऑक्सीजन जा रही है। सोलह परसेंट ऑक्सीजन क्या होती है, हमारे फेफड़ों में जाती है, बाकी कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह और कुछ वगैरह जो भी होती है वो गैसें जाती है, बाकी वो बाहर निकल जाती है और सोलह परसेंट ऑक्सीजन को हमारी बॉडी एक्सप्लोर कर लेती है। लेकिन हम जब कृत्रिम द्वारा ऑक्सीजन को देते हैं, मतलब कि सिलेंडर द्वारा हम ऑक्सीजन को लगाते हैं, तो वो टोटल ऑक्सीजन होती है। उस स्थिति में पेशेंट को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, सांस लेने में वायुमंडल से कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है, ये चीज होती है। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ये कह रहा है स्वास्थ्य हृदय का भाग, सॉरी भार होता है। एक स्वस्थ, स्वास्थ्य मतलब होता है, स्वस्थ मतलब स्वस्थ व्यक्ति है, एक हेल्दी व्यक्ति है, उसका दिल का, हृदय का, हार्ट का कितना वजन होता है? तो आपको दिल का जो वेट होता है वो होता है कितना होता है, ढाई सौ ग्राम, दो सौ पचास ग्राम कह सकते हैं, ठीक है। और यदि लीवर की बात करें तो चौदह सौ ग्राम, साढ़े चौदह सौ, पंद्रह सौ ग्राम तक होता है। यहाँ देखिए मनुष्य के ऑक्सीजन का परिवहन किस प्रकार होता है, तो हीमोग्लोबिन के साथ मिलकर होता है। कैसे होता है? हीमोग्लोबिन के साथ मिलकर ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फेफड़ों और, देखिए मान लीजिए ऑक्सीजन थी, ऑक्सीजन बाहर से आई और हीमोग्लोबिन तो हमारे बॉडी में पहले से होता है, ठीक है, हीमोग्लोबिन, ये दोनों मिलते हैं तो ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना देते हैं, ऑक्सी।
हीमोग्लोबिन, ग्लोबिन, ठीक है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन का निर्माण करते हैं। उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण कर देते हैं, बाहर निकल जाता है, यही है। फेफड़ों और रक्त के बीच कौन सी गैस आदान प्रदान होती है? फेफड़ों और रक्त के बीच में कौन सी गैस? तो आप कहोगे कौन सी गैस का यहाँ कह रहा है कौन आ, कह रहा है के बीच गैसों के आदान प्रदान को कहते हैं। मान लीजिए हमारे फेफड़ों से और रक्त के बीच में जो आदान प्रदान हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर बॉडी में अब्सॉर्ब किया गया और बाहर निकाल दिया, ऑक्सीजन को अंदर लिया गया और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर कर दिया गया। इस जो प्रक्रिया को जो कहा जाता है, जो आदान प्रदान कहा जाता है, वो श्वसन कहा जाता है। यही तो कहते हैं हम लोग, श्वसन कहते हैं। तो याद रखिए ऑप्शन नंबर हम लोग सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है फेफड़ा भाग होता है, तो फेफड़ा भाग कैसा होता है? ये श्वसन तंत्र का भाग होता है, ठीक है, श्वसन रेस्पिरेटरी सिस्टम का भाग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्वसन क्रिया किस प्रकार की होती है? तो आप कहोगे एक अनैच्छिक क्रिया है। याद रखिए बहुत ज्यादा क्वेश्चन बनता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि जो श्वसन प्रक्रिया है वो एक अनैच्छिक क्रिया है, जो कभी थकने वाली नहीं है, कभी रुकने वाली नहीं है। आप सोओगे तो भी चलेगी, आप जागोगे भी तो भी जगेगी, चलते ही रहेगी। ये एक अनैच्छिक क्रिया है, इसे कोई नहीं रोक सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, अनैच्छिक क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अनैच्छिक क्रिया को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अशुद्ध रक्त को हृदय तक ले जाने की नली कौन सी होती है? तो आप कहोगे सिरा होता है। देखो अशुद्ध रक्त का मतलब होता है गंदा रक्त, जो कार्बन डाइऑक्साइड से लेते हैं उसको क्या है, अब हृदय तक पहुंचाना है, शुद्ध करना है, उसको पंपिंग करना है, तो वो कौन लेके जाते हैं? सिरा। और धमनी क्या है? शुद्ध रक्त को लेके जाता है, ठीक है। चलो यहाँ देखिए, धमनियों में शुद्ध रक्त बहता है, सिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है। अशुद्ध रक्त हमेशा सिराओं को लगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है? तो कार्ब ये है श्वसन प्रक्रिया में। जब श्वसन जब क्रिया करता है, श्वसन प्रक्रिया करता है, मतलब हम लोग सांस लेते हैं और उसके बाद में वापस करते हैं, ऑक्सीजन को लिया हमने, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर कर दिया, ये क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है श्वसन क्रिया में। संश्लेषण में नहीं निकलती है, ठीक है, श्वसन प्रक्रिया, बाष्पोत्सर्जन किण्वन में नहीं, श्वसन में। ऑप्शन नंबर एक को लॉक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है रक्त को ऑक्सीजन कहाँ से प्राप्त होती है? तो रक्त को जो ऑक्सीजन प्राप्त होती है वो फेफड़ों से प्राप्त होती है, क्योंकि फेफड़े ही उसमें पंपिंग करता है, ब्लड में अब्सॉर्ब करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सा अंग श्वसन तंत्र से संबंध नहीं है? तो वो है गुर्दे का। हमारे देखो न, नाक का तो होता है, फेफड़ों का होता है और श्वसन नलिका का, लेकिन गुर्दा जो हमारी किडनी है, जिसे हम किडनी बोलते हैं, ठीक है, किडनी, किडनी बोला जाता है, ये क्या है बेटा? गुर्दे जिसे बोला जाता है, ये इसका भाग नहीं होता है, श्वसन तंत्र का भाग नहीं होता है। 106 को देखिए, यहाँ कह रहा है श्वसन नियंत्रण होता है, ये मेडुला द्वारा नियंत्रण होता है, मेडुला के द्वारा नियंत्रण होता है। सांस की प्रक्रिया को हम कोर्स करते हैं, ऐसे करके कुछ समय के लिए रोक सकते हैं हम लोग अपनी सांस को मेडुला के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोला है 107वां क्वेश्चन है कि शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कौन करता है? तो देखो जब परिवहन की बात करता है कार्बन डाइऑक्साइड के, तो परिवहन जो होता है वो लाल रक्त कणिकाएं करती हैं। ऑप्शन नंबर ए को लॉक कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य का हृदय होता है, मनुष्य का हृदय कैसा होता है? तो आप कहोगे मनुष्य का जो हृदय होता है मायोजेटिक होता है। कैसा होता है? मायोजेटिक होता है। ऑप्शन नंबर, हृदय का मतलब है हार्ट, हार्ट जो होता है हृदय व्यक्ति का वो कैसा होता है मनुष्य का, वो होता है मायोजेटिक। याद रखिए मायोजेटिक हार्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है ऑक्स, ऑक्सीजन युक्त शुद्ध रुधिर किसमें होता है? तो ऑक्सीजन युक्त शुद्ध रक्त जो किसमें होता है, तो वो होता है बेटा ये देखिए फुफ्फुसीय सिरों में। शुद्ध रक्त फुफ्फुसीय सिरों में होता है। ऑक्सीजन युक्त शुद्ध रुधिर किसमें होता है? जब ऑक्सीजन से युक्त होगा और शुद्ध होगा तो उसमें जो फुफ्फुसीय सिरा होते हैं उनमें होता है, बाकी यकृत सिराओं में नहीं होता है, धमनी में नहीं होता है, ठीक है। तो फुफ्फुसीय सिराओं में याद रखिए ऑक्सीजन युक्त की जब बात करें, ऑक्सीजन युक्त है तो वो भी शुद्ध रक्त है, तब हमारा फुफ्फुसीय सिराओं में होगा। ऑप्शन नंबर हम सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है एक स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार, तो आप कहेंगे बहत्तर बार धड़कता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ आ गया है, स्व यहाँ कह रहा है श्वसन क्रिया में रक्त का शुद्धिकरण कौन सी गैस द्वारा होता है? तो श्वसन क्रिया में जो रक्त का शुद्धिकरण जो होता है वो ऑक्सीजन के द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर हम सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइट, यह बोला गया शरीर की कोशिका में ऑक्सीजन किसके द्वारा पहुंचती है? तो शरीर में, शरीर की कोशिका में ऑक्सीजन किसके द्वारा पहुंचती है? हीमोग्लोबिन द्वारा पहुंचती है। किसके द्वारा? हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को हमारी बॉडी में पहुंचाने में सहायता करता है। जब ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन मिलती है तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनती है, पूरे बॉडी में घूमती है, उसके बाद बाहर निकल जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। समझ रहे हैं? उसके बाद में क्या है, डब्ल्यूबीसी का पूर्व नाम क्या होता है? तो उसे हम कहते हैं, क्या बोलते हैं, white blood cells. Option number A को लॉक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय के निचले दो जो कोष्ठ होते हैं, जो भाग होते हैं, उनको कहते हैं निलय। नीचे वाले भागों को निलय, ऊपर वाले को अलिंद बोलते हैं, ठीक है। नीचे दो होते हैं, दो निलय, दो अलिंद होते हैं। चलो याद रखिए चार कक्ष होते हैं हृदय में, चार कक्ष होते हैं, या चार कोष्ठ कह सकते हैं, चार कक्ष कह सकते हैं, ठीक है, चार पार्ट कह सकते हैं, कभी भी आ सकता है। तो दो अनिल दो निलय। नीचे वाले भाग, जो निचले दो भाग होते हैं उन्हें निलय कहते हैं, जो ऊपर होते हैं उन्हें अलिंद बोला जाता है, ठीक है। इस तरीके से हार्ट हमारा बना होता है, देखिए इस तरीके बना होता है, और ऐसे करके ये ये ऐसे करके बना होता है। इसमें जो ये जो हम नीचे वाले जो भाग देख रहे हैं ये अलिंद होते हैं दोनों, ये दोनों निलय होते हैं, ठीक है। इस तरीके को याद रखिए। हृदय में कितने निलय होते हैं? तो आपको दो निलय होते हैं, दो अलिंद होते हैं। भारत या सॉरी <clears throat> यहाँ बोला गया मानव हृदय कितने कोष्ठ में विभाजित है? तो मैंने कहा चार, कि दो अलिंद दो निलय, पहले बता चुका हूं, तो आप लगा दोगे। मनुष्य के श्वसंग है तो आप कहोगे फेफड़े भी होता है। सांस कहां कहां से लेते हैं? नलिका द्वारा, नाक नशिका द्वारा, फेफड़ों द्वारा, उपरोक्त सभी को लॉक कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेफड़ा जो कितने भागों में बटा होता है, आपको पता है, बाएं फेफड़ा। एक होता है बाएं की जब बात करता है, बाएं बाएं फेफड़े की जब बात करें तो दो भागों में, और यदि दाएं फेफड़ों की बात करें तो बेटा तीन भागों में डिवाइड होता है, ठीक है, याद रखेंगे इस बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाएं तीन भागों में, बाएं दो भागों में डिवाइड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समान व्यक्ति एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? तो आप कहोगे चौदह से अठारह बार, मैं पहले बता चुका हूं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फेफड़े की रचना होती है, जो फेफड़े हैं आपके लंग्स हैं, उनकी रचना कैसी होती है? तो आप कहोगे जो स्पंजी होती है उसके आकार की होती है। कैसी होती है? स्पंजी के आकार की होती है। उसके बाद आपको क्या करना है, देखो कैसा होता है, फेफड़ों की जो रचना होती है, जो फेफड़े जो देखने में लंग्स तो देखने में लगते हैं, वो स्पंजी के आकार के देखने को मिलते हैं। कैसे? स्पंजी की तरह होते हैं, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, इस तरीके से आपने देखा होगा जो लंग्स हमारे होते हैं वो इस तरीके से होते हैं, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे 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 होते हैं ना, होते हैं, ये फेफड़े होते हैं ऐसे करके, ये होता है एक ऐसे करके ये लगा होता है, ये स्पंजी के आकार के होते हैं। तो इस तरीके से आप फेफड़े देखते होंगे आपने देखे, तो ये होता है स्पंजी के आकार के, याद रखें स्पंजी के आकार, तरल ठोस स्पंजी, रचना कैसी होती है? स्पंजी होती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया, यह कह रहा है मनुष्य के शरीर में फेफड़ों की संख्या कितनी होती है? यार दो ही तो फेफड़े होते हैं, एक लेफ्ट एक राइट, बात खत्म। लेफ्ट वाले की कितनी होती है? लेफ्ट वाला जो होता है उसमें कितनी, दो भाग होते हैं, और राइट वाले के तीन भाग होते हैं, ठीक है, तीन भाग, याद रखेंगे इस बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन तंत्र का प्रमुख अंग होता है, फेफड़े होते हैं, लंग्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राण वायु कहलाती है, तो वो ऑक्सीजन कहलाती है, प्राणवायु ऑक्सीजन कहलाती है। ऑक्सीजन रक्त समूह, सॉरी जो हमारा प्राणवायु वो ऑक्सीजन है, और नीचे बोला गया है ओ, जो ओ है ओ दो प्रकार का होता है। ब्लड ग्रुप की बात की जाए, एक होता है ओ पॉजिटिव, एक होता है ओ नेगेटिव। ओ नेगेटिव सभी को दे सकता है, ऑल वे, चाहे वो प्लस का हो, पॉजिटिव हो, नेगेटिव हो, वो सभी को दे सकता है, और इसे सर्वदाता बोला जाता है। सर्वदाता दो प्रकार के होते हैं, इस प्रकार से पूछ सकता है। इसके आर एच फैक्टर की यदि बात की जाए ओ के, वो दो होते हैं, एक होता है ओ पॉजिटिव, एक होता है ओ नेगेटिव। ओ नेगेटिव सभी को ब्लड दे सकता है, लेकिन जिसका ओ पॉजिटिव होता है वो केवल पॉजिटिव वालों को दे सकता है, जैसे कि A positive, A B positive, ठीक है, और ओ पॉजिटिव, और क्या होता है बी पॉजिटिव। जो पॉजिटिव वाले होते हैं वो पॉजिटिव वालों को दे सकते हैं, लेकिन नेगेटिव वाला नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों को दे सकता है, समझ रहे हैं, इस बात को आप थोड़ा सा याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया, स्फिग्मोमैनोमीटर से मापा जाता है, तो वो बेटा रक्त दाब नापा जाता है, ब्लड प्रेशर से बोलते हैं, किसके, स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा नापा जाता है। हेमोग्लोबिन है एक प्रोटीन होता है, हेमोग्लोबिन एक प्रोटीन होता है जो हमारे किसमें, ब्लड में पाया जाता है। हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन होता है, ठीक है, कैसा होता है? प्रोटीन, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है स्टेथोस्कोप आपने देखा होगा प्रयुक्त किया जाता है। आपने इस तरीके से एक स्टेथोस्कोप देखा होगा, इसमें दो कान में लगाने के लिए होती है, ये केबल होता है और एक यहाँ इस तरीके से स्टेथोस्कोप, इसे स्टेथोस्कोप बोला जाता है। इससे हम क्या करते हैं, एक साधारण गतिविधियां देख सकते हैं, कानों में सुन सकते हैं क्या चल रहा है, जैसे कि हृदय क्या है, हृदय दर मापने में, ठीक है, मतलब कि हृदय की कितनी धड़कन है ये नाप सकते हैं, या कुछ पेट वगैरह में कुछ चल रहा, बच्चा सांस ले पा रहा, व्यक्ति सांस कैसे ले रहा है, कहीं घरघराहट तो नहीं है, तो वो चीज़ यहाँ से हम बड़े आसानी से देख पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ अट्ठाईसवां तो क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ कह रहा है कि व्यक्ति के शरीर का स्वतम अंग कौन सा होता है, जो स्वतम अंग कहलाते हैं, ठीक है, वो कहलाता है बेटा हृदय, हार्ट बोलते हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। रक्त संचरण बढ़ जाता है, कब बढ़ेगा? गर्म विधि में। जब कोई गर्म होगा तो रक्त का संचरण क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, तेजी से बहने लगता है। ठंड में क्या हो जाता है, हल्का हो जाता है, सुन्न हो जाते हैं, हाँ ठंड लगती है, तापते हैं हम लोग, है ना, आग जलाकर गर्मी चाहते हैं, तो वो चीज़ है। रक्त संचरण कब बढ़ता है, गर्म पोजीशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है रक्त का थक्का जमने की आवश्यक है, कब है? विटामिन के और कैल्शियम। विटामिन के और कैल्शियम बहुत आवश्यक होते हैं रक्त का थक्का जमने के लिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आरबीसी, सॉरी डब्ल्यूबीसी आपने सुना होगा, डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स बोलते हैं, जिसे श्वेत रुधिर कणिकाएं बोला जाता है। इनका औसत आयु कितनी होती है? तो ये चार से सात दिन तक जीती हैं आरबीसी, सॉरी डब्ल्यूबीसी चार से सात दिन तक ही ये जीती है, ठीक है। औसत आयु कह सकते हैं कि इनका जीवन काल कितना होता है डब्ल्यूबीसी का, तो चार से सात दिन। प्लेटलेट्स की बात करें तो सात दिन होता है, ठीक है, इस बात को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोला है कौन सा कौन सा खनिज लवण रक्त का थक्का जमने में आवश्यक था, तो कौन सा था? तो रक्त का थक्का कैल्शियम के द्वारा और मैंने बताया विटामिन के, ये बहुत ज्यादा आवश्यक होते हैं जो हमारे रक्त का थक्का जमने में मदद करते हैं, बहुत ज्यादा सहायक होते हैं कैल्शियम और विटामिन के, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है त्रिफली कपाट पाए जाते हैं, तो त्रिफली कपाट किसमें पाए जाते हैं? हृदय में। कहां पाए जाते हैं बेटा? हृदय में। त्रिफली का मतलब कैसे होता है? मतलब ये हमारा हार्ट है, ये हमारा क्या है, इस तरीके से दिल है, और एक कपाट ऐसे पाए जाते हैं, ऐसे करके त्रिफली, ठीक है, त्रिफली की तरह पाए जाते हैं इस तरीके से, दो दो अलिंद दो निलय, इसमें बोला गया त्रिफली कपाट पाए जाते हैं, ये हृदय में हार्ट में पाए जाते हैं। डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या होता है? मतलब कि जिसे हम शुद्ध हृदय कड़का बोलते हैं डब्ल्यूबीसी को, इसको डब्ल्यूबीसी बोलते हैं। इसका मुख्य कार्य जो होता है वो रोगों से बचाव होता है, मतलब कि जो व्यक्ति है उसको रोगों से बचाव करो, बुखार ना आए, बैक्टीरिया उसको मारना, ये काम क्या करता है ये डब्ल्यूबीसी कहता है। अब कह रहा है रक्त किस कारण से लाल दिखाई देता है, तो आपको पता है हीमोग्लोबिन के कारण कैसा होता है, लाल दिखाई देता है हीमोग्लोबिन के कारण, ठीक है। उसके बाद में क्या है, मैंने यदि बात करूं प्लाज्मा कितना होता है ब्लड में, यदि 100% ब्लड है तो उसके यदि ब्लड निकालते हो तो उसमें 60 से 65% प्लाज्मा निकलता है, ये आपको सभी को पता होगा। बाकी डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, ये सब हीमोग्लोबिन वगैरह उसके अंदर पाया जाता है। हीमोग्लोबिन पाया जाता है तो आप कहोगे हीमोग्लोबिन पाया जाता है, ये पाया जाता है आरबीसी में, किसमें, आरबीसी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है, तो आरबीसी कह सकते हैं आप, ठीक है, आरबीसी जिसे हम लाल रक्त कणिकाएं बोलते हैं। और हीमोग्लोबिन किसमें पाया जाता है, लाल रक्त कणिका में पाया जाता है। ओके, यह कह रहा है रक्त में लगभग कितने प्रतिशत जल पाया जाता है, तो बेटा 90% जल पाया जाता है, याद रखिए 90% जल पाया जाता है। यहां बोला गया प्रतिशत की बात करें तो 90% रक्त में लगभग कितने पर, तो 90%। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, यह कह रहा है किस रक्त समूह को सर्व सर्व अदाता कहा जाता है। अदाता का मतलब सर्वग्राही, अदाता का मतलब है वो सबसे ले सकता है, तो वो है ग्रुप ए बी, और सबको दे सकता है ग्रुप ओ, ठीक है, सर्वदाता। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है कि लाल रुधिर कणिकाओं में जल की मात्रा कितनी होती है, तो मैंने कहा लाल रुधिर कणिकाओं की यदि बात की जाए, आरबीसी की बात की जाए, तो इसमें 60% जल होता है। कितना होता है, 60%। टोटल कितना होता है, 90%, ऐसे बोला गया है, ठीक है। तो आरबीसी में 60% जल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है रक्त नलिकाएं किसकी बनी होती हैं, जो रक्त नलिकाएं हैं जो खून लेके जाती हैं बाहर आती हैं, वो कैसे अनैच्छिक पेशियां हैं, कैसी हैं, अनैच्छिक पेशियां होती हैं, ठीक है, जो कभी थकती नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लिम्फोसाइट्स क्या है, लिम्फोसाइट्स आरबीसी कणिकाएं हैं। लिम्फोसाइट्स क्या होता है बेटा, ये आरबीसी, आरबीसी लाल रक्त कणिकाएं, ये लिम्फोसाइट्स के पार्ट होते हैं, ठीक है। लिम्फोसाइट्स क्या है, एक आरबीसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि जीवाणुओं से शरीर की रक्षा कौन करता है, तो श्वेत रुधिर कणिकाएं करती हैं, मतलब कि रोगों से जो कौन लड़ता है, तो डब्ल्यूबीसी लड़ती है, याद रखिए डब्ल्यूबीसी लड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है जीवाणुओं से, यहां कह रहा है फेफड़ों से हृदय को ले जाने वाली पल्मोनरी सिरा में होता है, या फिर पल्मोनरी जो सिरा होता है उसमें क्या होता है, तो शुद्ध रक्त होता है। याद रखिए यहां कह रहा है फेफड़ों से हृदय को ले जाने वाली जो पल्मोनरी सिरा होता है उसमें शुद्ध रक्त होता है। पल्मोनरी सिरा में कैसा होता है, शुद्ध रक्त होता है, जो फेफड़ों से हृदय को लेके जाती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको देखिए एक बार, रक्त का कौन सा भाग थक्का जमने में सहायक है, तो वो है प्लेटलेट्स। यदि बात की जाए, आपने देखा होगा जब रुकता है तो कुछ पीला पीला कलर का ऊपर जम जाता है, ब्लड जब रुकेगा तो पीला पीला कलर का वो प्लेटलेट्स होता है, ठीक है। और ये क्या होता है, ये थक्का जमने में काफी सहायक होता है, प्लेटलेट्स जम जाता है ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रुधिर कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो 120 दिन होता है। मैंने अभी आपको बताया, याद रखिए। आरबीसी का जो लाइफ साइकिल होती है कितने दिन तक जीवित होती है? तो 120 दिन, ठीक है। यदि डब्ल्यूबीसी की बात की जाए तो कितने दिन होती है? तो आपको 4 से 7 दिन, ठीक है। यदि वही बात की जाए प्लेटलेट्स की, कि प्लेटलेट्स जो होते हैं वो कितने दिन जीवित रहते हैं? तो आपको 7 दिन, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो बार बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो हीमोग्लोबिन के निर्माण के लिए जो मुख्यतः आवश्यक है वो क्या आवश्यक है? तो आपको लोह प्रोटीन आवश्यक होता है। हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन सबसे ज्यादा किसमें पाया जाता है? प्रोटीन में और लोहा। तो हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन के निर्माण में सबसे ज्यादा कौन है? लोहा और प्रोटीन सहायक होते हैं, ठीक है। इस बात को याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्तचाप मापने का उप, उपकरण होता है। आप रक्तचाप जिसे हम ब्लड प्रेशर बोलते हैं उसे कौन नापता है, किसके द्वारा? तो आप हो गए स्फिग्मोमैनोमीटर द्वारा नापा जाता है, ऑप्शन नंबर सी को। स्टेथोस्कोप को द्वारा हृदय की धड़कन के लिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में रक्त की कितनी मात्रा होती है? तो आपको गए 5 से 6 लीटर तक होती है, लगभग 5 से 6 लीटर तक ब्लड होता है एक स्वस्थ व्यक्ति है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है ल्यूकोसाइट क्या है? ल्यूकोसाइट होता क्या है? ये एक श्वेत रुधिर कणिकाएं होती हैं। मैंने कहा एक ऊपर मैंने आपको बताया था, ऊपर एक क्वेश्चन आया था, आ, मैं आपको दिखा देता हूं, लिम्फोसाइट्स। लिम्फोसाइट्स क्या होता है? ये आरबीसी होती है। और ल्यूकोसाइट्स की बात करें, देखो ये नीचे आ गया ल्यूकोसाइट्स, ये एक डब्ल्यूबीसी होती है। इस तरीके को दोनों को पॉइंट को अच्छे तरीके से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाएं जिसे आरबीसी कहते हैं उसका मुख्य कहां निर्माण होता है, या फिर आरबीसी का निर्माण कहां होता है? इस तरीके से क्वेश्चन बनता है। तो बचता है अस्थि मज्जा में उसका निर्माण होता है। कहां होता है? अस्थि मज्जा में। आरबीसी का निर्माण कहां होता है? अस्थि मज्जा में होता है। यह कह रहा है शुद्ध रक्त कणिकाओं का मुख्य कार्य क्या होता है? रोगी मतलब शरीर को रोगों से रक्षा करना डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर का शुद्ध शरीर का शुद्ध रक्त होता है तो वो होता है बाएं अलिंद में। बाएं अलिंद आपने सुना है, बाएं अलिंद में शुद्ध रक्त होता है हार्ट के अंदर, ठीक है, बाएं अलिंद में। चलो शुद्ध रक्त कहां होता है? बाएं अलिंद में, याद रखिए इस बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशुद्ध रक्त को हृदय से फेफड़े की ओर ले जाने वाली धमनी कौन सी होती है? फेफड़, देखो अशुद्ध रक्त है उसको फेफड़े से यदि हृदय की ओर ले जाती है कोई धमनी, वो होती है फुफ्फुस महाधमनी। कौन सी होती है? फुफ्फुसीय महाधमनी बोला जाता है इसको, जो हृदय से फेफड़ों की ओर अशुद्ध रक्त को लेके जाती है, ठीक है। और छानने का काम कौन करता है? फेफड़े करते हैं, ठीक है। वो क्या हो जाएगा?
क्लियर हो गया? क्लियर हो गया ना? तो फुफ्फुस महाधमनी बोला जाता है, फुफ्फुस महाधमनी, ठीक है, फुफ्फुस है जिसे महाधमनी बोला जाता है, याद रखिए इसको। मानव के हृदय का वजन कितना होता है? तो मैंने अभी आपको ऊपर बताया था, ऊपर बताया था 250 ग्राम होता है लगभग में, तो 200 से 250 ग्राम याद रखिए। हार्ट का वजन कितना होता है? 200 से 250 ग्राम। यदि वहीं लीवर की बात कर दें, लीवर का वजन कितना होता है, तो आप कहेंगे वो होता है 1450 से 1500 ग्राम तक, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। एक व्यक्ति, एक स्वस्थ व्यक्ति है, एक समान व्यक्ति है, उसका रक्तचाप कितना होगा, ब्लड प्रेशर कितना होता है, तो आप कहोगे 120/80, मतलब कि एम एम एच जी, ठीक है, एम एम एच जी बोलते हैं इसको। अब देखो ये क्या होता है, 120 से, यदि 120 है आपका डायलिस्टिक, सिस्टोलिक और डायलिस्टिक, देखो सिस्टोलिक कितना होता है 120 और डायलिस्टिक होता है 80, ये होता है। यदि किसी व्यक्ति का सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर 90 पहुंच जाता है, 90, तो उसको क्या होता है, ये लो ब्लड प्रेशर के अंतर्गत रखा जाता है। यदि यही 140 पहुंच जाता है, यदि सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर 140 पहुंच जाता है तो इसे हाई ब्लड प्रेशर के अंतर्गत रखा गया है। डायस्टोलिक तो एक अमान्य चीज होती है, उसको नोट करो या ना करो, लेकिन सिस्टोलिक को बहुत ध्यान से नोट किया जाता है। यदि हम सिस्टोलिक मैनोमीटर के द्वारा हम इसको नोट करते हैं तो याद रखिएगा, आपको सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर के बारे में बहुत अच्छी तरीके से पता होना चाहिए कि वो कितना है। यदि 140 से ऊपर है, 140 है, तो वो हाई ब्लड प्रेशर के अंतर्गत रखा जाएगा। इसमें कुछ टेबलेट्स चलती हैं जैसे कि हमारी ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए, ठीक है, और जैसे कि लीसेक्स वगैरह हम इसको यूज करते हैं ताकि उसका ब्लड प्रेशर तेज ना जाए। यदि लो है तो उसके लिए हम ताकत के इंजेक्शन लगाते हैं, पानी का यूज किया जाता है वाटर का, तो उसमें ब्लड प्रेशर थोड़ा हाई हो जाता है, 100 150। यदि 90 है तो आपका 90 से नीचे है तो लो ब्लड प्रेशर के अंतर्गत रखा जाता है पेशेंट को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है रक्त के कितने भाग होते हैं, तो रक्त के कितने भाग होते हैं, तो आपको रक्त के कितने भाग होते हैं, ये कितने वर्ग होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, इस तरीके से आपसे पूछ सकता है। प्रकार, भाग, वर्ग पूछे तो चार वर्ग होते हैं। कितने होता है, ए, ए बी और, और बी और ओ, ये होते हैं। इसके फैक्टर की बात करें तो फैक्टर चार, फैक्टर सभी के दो दो होते हैं, तो चार को हम दो से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा आठ, तो आठ फैक्टर में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है, प्लस माइनस में। यदि आर एस फैक्टर की बात करें तो आठ हो जाएंगे टोटल। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है शरीर का कौन सा अंग रक्त को शुद्ध करता है, तो आपको कोई फेफड़ा करता है। मैंने कहा जो रक्त को छानने का काम कौन करता है, फेफड़ा करता है। मैं इस वीडियो में एक सौ साठ क्वेश्चन के लिए करता हूं, बाकी वीडियो नेक्स्ट देखेंगे। यहाँ कह रहा है रक्त में होता है जल भी होता है, आपको पता है नब्बे परसेंट जल होता है। प्रोटीन, प्रोटीन क्या होता है, हिमोग्लो, जो हीमोग्लोबिन होता है वो प्रोटीन से बना होता है। लवण वगैरह उपयुक्त सभी होते हैं। अशुद्ध रक्त उपस्थित होता है सिराओं में, सिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है और धमनियों में शुद्ध रक्त बहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव हृदय को एक बार धड़कने में कितना समय लगता है, तो आपको पता होगा एक बार, केवल एक बार, आपको पता है एक मिनट में, मतलब कि 60 सेकंड में वो बहत्तर बार धड़क रहा है, तो आप बहत्तर को क्या करेंगे, क्या करेंगे, 60 को 72 से डिवाइड करेंगे तो जो डिवाइड करके जो आंसर आएगा वो आएगा 0.8 सेकेंड। 0.8 सेकंड में एक बार धड़कता है, इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत किसी को तो बता सकता है। जैसे कि आप 60 को 172 से डिवाइड कर दीजिए, अब यहाँ 2 से डिवाइड करेंगे 3 आ जाएगा, ये 6 आ जाएगा, और यहाँ से डिवाइड करेंगे 30 आ जाएगा, ठीक है। फिर 2 से डिवाइड करें दो एक दो, दो छंग, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, यहाँ डिवाइड करिए 15 आ जाएगा, अभी 18 15 आ गया। अब क्या करेंगे, इसमें आप 3 से काट सकते हैं, तीन छंग अठारह, तीन पंजे पंद्रह, तो ये आ जाएगा आपका पाँच बटे छः, समझ रहे हैं ना, पाँच बटे छः। अब आप जो भी डिवाइड करना है तो आप पॉइंट बढ़ाकर जीरो बढ़ा दीजिए, और छः पंजे तीस, छः छंग छत्तीस, छः सत, देखो आठ छंग अड़तालीस, तो आठ छंग आ जाएगा आठ सत्ते छप्पन, आठ देखो छः अट्ठे, देखो ये आ जाएगा आठ छंग अड़तालीस, तो एक आएगा कुछ पॉइंटों में 0.8 सेकंड में एक बार धड़कता है। इस तरीके से आप निकाल भी सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 161 में, ये कह रहा है लाल रक्त कणिकाएं, जिसे हम आरबीसी बोलते हैं, आरबीसी का मुख्य कार्य क्या होता है? वो होता है हमारे आ, क्या होता है, ऑक्सीजन ले जाना, ऑक्सीजन को कहाँ लेके जाना, मतलब कि ले जाना, ऑक्सीजन ले जाना किसको, हीमोग्लोबिन के पास में, हीमोग्लोबिन तो तभी तो होगा। हीमोग्लोबिन क्या होता है, आरबीसी के अंदर होता है, होता है। तो ये चीज आपस में मिलती रहती है। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी लगाया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के किस अंग का, आ, मनुष्य के किस अंग को रक्त बैंक कहते हैं या ब्लड का भंडार कहा जाता है? तो ब्लड का भंडार वो कहा जाता है, वो कहा जाता है प्लीहा को। किसको कहा जाता है? प्लीहा को रक्त का भंडार कहा जाता है, रक्त का बैंक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक परिसंचरण की खोज किसने की थी? रक्त परिसंचरण की खोज पूछ लेता है कि रक्त परिसंचरण की खोज किसने की थी? तो विलियम जो हार्वे है उन्होंने रक्त परिसंचरण, ब्लड परिसंचरण की खोज की थी। किसने की थी? विलियम हार्वे ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य का जो मनुष्य रक्त का पीएच मान जो होता है, या फिर रक्त का पीएच मान कह सकते हैं, या मानव का जो ब्लड है उसका जो पीएच मान होता है, पीएच वैल्यू होती है, वो 7.4 होती है। किसी तरीके से पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह कह रहा है सीने में दर्द का कारण क्या होता है? मतलब आप सीने में जब दर्द हो रहा है तो उसका कारण क्या होगा, क्या हो सकता है? दिल के दौरा पड़ना हो सकता है। यदि सीने में दर्द हो रहा है तो दिल का दौरा पड़ सकता है। इसलिए आपको यदि दिल के साइड में दर्द हो रहा है, बीच में दर्द हो रहा है, साइड में, लेफ्ट के साइड में, तो उसमें पानी पिए, कुछ भी है, ठीक है, पी सकते हैं आप। महाधमनी क्या हो जाती है? विच्छेदन हो जा रही है, मतलब कि फटने की संभावना हो सकती है। मतलब जो आपकी महाधमनी है जो फेफड़ों से अशुद्ध रक्त लेके जाती है हृदय तक, ठीक है, हृदय तक, मतलब कि हार्ट से, हार्ट मतलब कि हमारे दिल से, हार्ट से दिल से फेफड़ों की ओर जो लेके जाती है, जो अशुद्ध रक्त को लेके जाती है छानने के लिए कि फेफड़े भाई छान इसको कहती है, तो कौन? महाधमनी लेके जाती है, ठीक है, और इसकी फटने की संभावना हो सकती है, तभी दर्द होगा। या फिर क्या होता है, पाचन तंत्र में या पाचन तंत्र के विकारों के कारण, मतलब जब गैस वगैरह बन जाती है तब हमारी छाती में हल्का हल्का दर्द हो सकता है। तो ये इन कारण से हो सकता है। तो उपरोक्त हम डी को लॉक कर देंगे।
एक सौ छियासठवां क्वेश्चन कह रहा है सीने के दर्द पर चिकित्सक कौन सा परीक्षण करता है? मान लीजिए आपके सीने में दर्द हो रहा है तो आपको कौन सा परीक्षण करेगा बताइए। तो आपको देखो सीटी स्कैन के लिए बोल सकता है, ठीक है, एंजियोग्राफ, एंजियोग्राम जो होता है उसको बोल सकता है, या इको, इको जो कार्डियोग्राफ होता है उसके लिए भी बोल सकता है, इकोकार्डियोग्राम जिसे बोलते हैं। तो ये तीनों टेस्ट कराने के लिए बोल सकता है यदि आपके सीने में दर्द हो रहा है तो। तो ऑप्शन नंबर यहाँ डी को लॉक कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है इकोकार्डियोग्राम और एंजियोलॉग, एंजियोग्राम, ये दो, ये और सीटी स्कैन, सीटी स्कैन सबसे ज्यादा बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया यदि गाल या जीभ में रक्त स्राव हो रहा है, मतलब यदि आपके गाल में कट गया है, अंदर से ओठ कट गया है, गाल कट गया है, और या फिर जीभ कट गई है, आप रक्त स्राव हो रहा है, तो रोगी का डॉट डॉट तो किसको चूसने के लिए देना चाहिए? मतलब मान लीजिए आपके जीभ में या फिर आपके गाल कट गया है तो उसको किसको चूसने को देना चाहिए, उसको क्या चूसाना चाहिए जिससे कि उसका रक्त क्या है ना निकले। तो आप कहोगे कॉफी को कभी कॉफी ना देनी चाहिए, ठीक है, बर्फ बिल्कुल सही है बेटा, बर्फ को देना चाहिए। यदि गाल कट जाता है, जीभ कट जाती है, तो उस व्यक्ति को क्या करना चाहिए, बर्फ देना चाहिए। बर्फ उसके मुंह में डालोगे तो जो रक्त होगा जो बह रहा है वो नहीं बहेगा, वो ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यह कह रहा हाथ पैर की टूटी हड्डी को हिलने से रोकने के लिए किसका प्रयोग किया जा सकता है? तो यदि मान लीजिए हाथ, हाथ पैर की टूट गई है हड्डी और उसको हिले ना, तो उसको किसका यूज कर सकते हैं? तो ये दो चीजों को उपयोग कर सकते हैं, उपरोक्त दोनों का। यहाँ ऑप्शन नंबर सी को उन्होंने लॉक किया है, स्लिंग का और स्प्लिटिंग का, दोनों का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है 169 का क्वेश्चन है कि यहाँ बोला गया है डॉक्टर टूटी हड्डी की स्थिरीकरण के लिए किसका प्रयोग करता है? स्थिरीकरण मतलब कि एक जगह रोकने के लिए किसका प्रयोग करता है? तो उपरोक्त सभी का। प्लास्टर का यूज करता है, प्लास्टर लगाता है, धातु की प्लेट या फिर पेच का प्रयोग करता है, धातु की प्लेट वगैरह लगा देता है यदि हड्डी टूट गई है, ठीक है, क्योंकि इधर उधर स्थिरीकरण मतलब रोकने के लिए, स्थित रहने के लिए, एक जगह रखने के लिए। और या फिर आप कह सकते हैं मेडुलरी कील का यूज कर सकता है, जो एंड्रा मेडुलरी कील होती है उसका भी इस्तेमाल कर सकता है। उपरोक्त डी को लॉक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है टूटी हड्डी का प्रयोग कितने सप्ताह के लिए स्थिरीकरण कर दिया जाता है? मान लीजिए कोई हड्डी टूट गई है तो वो कितने दिन में प्लास्टर छुटाएगा, या फिर जो भी आपको ट्रीटमेंट किया है डॉक्टर ने वो कितने दिन में, तो आपको 2 से 8 सप्ताह, मतलब कि 14 से कह सकते हैं 14 दिन से ऊपर ही करेगा, ठीक है, 14 दिन से नीचे नहीं करेगा, ठीक है, 14 दिन से ऊपर, तो आप हो गए 2 से 8 सप्ताह के अंदर, ठीक है, स्थिरीकरण दिया जाता है।
जब हड्डी तभी खोल सकते हो। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सी अस्थि तंत्र का कार्य नहीं है? मतलब कि अस्थि तंत्र का मतलब कह सकते हैं जो हड्डी है, हड्डी तंत्र का कार्य क्या नहीं होता है, तो रक्त परिसंचरण करना ये हड्डी तंत्र का कार्य नहीं होता है, ठीक है। सुरक्षा प्रदान करना ये होता है, ठीक है। उत्तोलक का कार्य करना ये फिर कह सकते हैं सहारा देना, किसी चीज को सहारा देना, उठाने में हड्डी काम करती है, कोई चीज उठा रहे हैं तो, तो वो चीज है रक्त। और रक्त जो रक्त परिसंचरण होता है इसकी खोज किसने की थी? विलियम हार्वे ने। अभी मैंने ऊपर बताया था, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंकाल तंत्र का कार्य होता है, तो कंकाल तंत्र का भी मैंने ऊपर बताया था कि शरीर के आकार, शरीर के आकार प्रदान करना और शरीर को दृढ़ता प्रदान करना, कोमल अंगों की सुरक्षा करना। कोमल अंग कौन कौन से होते हैं? जैसे कि हृदय, लंग्स, लीवर, स्टोमच, इनका सुरक्षा करना कंकाल तंत्र का कार्य होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है कपाल, जिसे हम कपाल को हम मानसिक कोष भी बोल सकते हैं, मस्तिष्क कोष जिसे बोलते हैं कपाल को, ठीक है। या फिर कपाल में जो हड्डियों की संख्या होती है, कपाल मतलब हड्डी जो खोपड़ी कह सकते हैं, उनमें अस्थियों की कितनी संख्या होती है, तो आपको गए आठ होती है, ठीक है। यह कह रहा है कपाल या मस्तिष्क कोश में हड्डियों की संख्या कितनी होती है, अस्थियों की संख्या कितनी होती है, तो आप कहें आठ, खोपड़ी में आठ हड्डियां होती है, इस तरीके से भी कह सकते हैं। या कह रहा है चेहरे में कुल कितनी हड्डियां होती हैं, तो चेहरे की जब बात करें तो हमारे चेहरा जो है फेस में चौदह हड्डियां होती हैं, इस बात को आपको याद करना है। जब हम सिर की बात करेंगे, हमारे कपाल तंत्र की बात करेंगे या फिर मस्तिष्क कोश की बात करेंगे तो इसमें आठ हड्डियां होती है। यदि हम चेहरे पे आ जाएंगे तो हमारी चौदह हड्डियां होती हैं। इस बात को याद रखें, कितनी हड्डियां बढ़ी तो आपको छह हड्डियां बढ़ाई गई, कितनी हड्डियां, छह हड्डियां ऐड हो जाएंगी, ठीक है। इस बात को याद रखिए, आठ से छह मतलब दो कम करें और उनको जोड़ दिया आपस में, ठीक है, चौदह हड्डियां होती हैं। इस बात को आप याद करेंगे। यह मन व्यक्ति के चेहरे में हड्डियों की संख्या कितनी होती है, तो चौदह, नोट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव शरीर में कितनी हड्डी, कितनी जोड़ी, ठीक है, पसलियां होती हैं। अब हम चेहरे के बाद में अब पसलियों पे पहुंच गए, तो आपको के बारह जोड़ी पसलियां होती है, मतलब कि चौबीस पसलियां। संख्या में पूछे, जोड़ी पूछे तो बारह और संख्या में पूछे तो चौबीस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अस्थि मज्जा कहाँ पाया जाता है? जो अस्थि मज्जा होता है वो लंबी, देखो अस्थि मज्जा की बात की गई है तो लंबी अस्थियों में पाया जाता है अस्थि मज्जा, ठीक है, कहाँ पाया जाता है? लंबी अस्थियों में अस्थि मज्जा पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अस्थियों में कठोरता किसके कारण होती है? मतलब जो हड्डियां हैं वो टाइट क्यों होती है, बहुत कठीली क्यों होती है, कठोर क्यों होती है, किसके कारण? कैल्शियम के कारण। यदि कैल्शियम आपकी हड्डी में पूरी तरीके से है तो मजबूत होंगी, टूटेंगे नहीं, ठीक है। कैल्शियम यदि टूट जाती है तो सबसे ज्यादा कैल्शियम को डॉक्टर लोग ट्रीटमेंट द्वारा देते हैं कि कैल्शियम इसकी जरूरत है, दो फटाफट हड्डी जुड़े, तो वो चीज है। कठोर किसके कारण? कैल्शियम के कारण। यह कह रहा है।
<clears throat> यह कह रहा है मानव शरीर में कितनी अस्थियां होती हैं? तो आपको पता है 206 होती है। यदि छोटा सा बच्चा है तो 213, ठीक है, 206, 213। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, बहुत काफी क्वेश्चन हो गया, चलो कोई बात नहीं, इसको देखिए। यह अगर ऑस्टियोपोरोसिस बीमारी होती है, ये हड्डियों में होती है बेटा। ऑस्टियोपोरोसिस जो बीमारी होती है वो हड्डियों में होती है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टखने में अस्थियों की संख्या कितनी होती है? तो जो टखना है उसमें अस्थियों की जो संख्या होती है वो सात होती है। टखने में अस्थियों की संख्या सात होती है। कितनी होती है? टखने में, टखना जो कह सकते हैं, कोई जो जोड़ है टखना कह सकते हैं, उसमें जब भी होता है तो सात उसमें अस्थियां होती है, सात हड्डियां होती है। एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में कितनी पसलियां होती हैं? तो मैंने बताया पसलियों की संख्या जब पूछता है तो चौबीस होंगी, यदि जोड़ी यहां लगा देता तो बारह जोड़ी लगा देते। खोपड़ी में कुल अस्थियां कितनी होती हैं? देखो खोपड़ी की बात कर रहा है, यहाँ कपाल की बात की गई थी तो आठ, ठीक है, और यहाँ खोपड़ी में अठारह, खोपड़ी में बाईस अस्थियां होती है, खोपड़ी में बाईस अस्थियां होती है। कपाल की बात करें, कपाल जिसमें मस्तिष्क कपाल जो होता है, कोश होता है जिसमें मस्तिष्क रखा हुआ होता है, उसमें आठ, और खोपड़ी में तो पूरी खोपड़ी तो बाईस, ठीक है। यहाँ जो बात करें तिरासी, यहाँ क्या है शंख, जो शंख अस्थियां होती हैं, शंख अस्थियां जिसे बोलते हैं, पाई जाती हैं, वो कपाल में पाई जाती हैं, जिसकी संख्या कितनी होती है? आठ। मैंने ऊपर बताया था शंख अस्थियां कहाँ पाई जाती है? कपाल, मतलब कि मस्तिष्क कोश में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 184 को देखिए, हड्डी की संरचना होती है, कैसी होती है हड्डी की संरचना, मतलब कैसे कैसे, तो हड्डियों में 25% जल होता है एवं 75% ठोस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑस्टियोमलेशिया बीमारी होती है, वो भी ये हड्डी में होती है। ऑस्टियोमलेशिया जो बीमारी होती है वो भी हड्डी में होती है। 186 बोला गया है मानव शरीर में सबसे छोटी अस्थि कहाँ पाई जाती है? तो वो कान में पाई जाती है, कान में सबसे छोटी अस्थि पाई जाती है। और यहां क्या आ गया, अस्थि जो पिंजर का कार्य होता है, अस्थि पिंजर का कार्य क्या होता है? अंगों को सहारा देना। अस्थि पिंजर का मतलब होता है हड्डी तंत्र, कंकाल का कार्य क्या होता है? जो हमारी बॉडी को रक्षा, गुप्त अंगों की रक्षा करना, कोमल अक्षों की अंग रक्षा करना, शरीर के संचालक कार्य करना, ये सब कहता रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थि का निर्माण किससे होता है? मतलब हड्डियों का निर्माण किससे होता है? तो आपको खनिज लवणों से होता है, कार्बनिक पदार्थों से होता है, ठीक है, या और साथ ही साथ किसके होता है? कार्टिनिक लेजर से होता है, ठीक है, जो आ, कह सकते हैं कार्टिलेज जो होता है, कार्टिलेज होता है, उसके द्वारा भी होता है इसका निर्माण, ठीक है, कार्टिलेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है 189 को, शरीर में लंबी हड्डियां का कार्य होता है। अब शरीर में जो सबसे लंबी हड्डी होती है उनका कार्य क्या होता है? तो गति देना। जैसे कि आपके पैर में लंबी लंबी हड्डियां होती हैं तो चलने के लिए क्या हुआ, छोटी हड्डी होती है, छोटा छोटा चलते धीरे धीरे चढ़ते, ठीक है ना। अब बड़ी हड्डियां तो बहुत लंबी डग भरते हो, तो वो चीज है गतिविधि, गति देने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवजात शिशु के शरीर में अस्थियों की संख्या कितनी होती है? अब देखिए यहां से 270 मेंशन किया गया है। नवजात शिशु है, छोटा सा बच्चा होता है, तब उसमें कितनी होती है? 270, यहां बोला गया है कि 270 पेशियां होती है। एक बार मैं इसको कंफर्म करता हूं, ठीक है, थोड़ा सा रोकते हैं वीडियो। अब देखिए गाइस, मैं आपको यहाँ क्लियर कर देता हूं एक बार।
इसमें पूरा इन्होंने क्लियर नहीं किया है, 270 इसलिए इसने लगा दिया। क्वेश्चन में पॉइंट में यहाँ दे रखा है, लेकिन मैं आपको यहाँ एक आंसर बताता हूँ सिंपल। यदि जब नवजात शिशु होता है, जब बच्चे का जन्म हो जाता है, जब नवजात की बात करें, नवजात शिशु की बात करें तो 300 पेशियां होती हैं, अस्थियां होती हैं, 300 अस्थियां होती हैं। कितनी अस्थि होती हैं? 300 हड्डियां होती हैं जब नवजात शिशु होता है। और जब वह बालक अवस्था में होता है, बालक अवस्था जानते हैं, बालक अवस्था में उसकी कितनी हो जाती है? 350 हो जाती है। तो जब बालक अवस्था में होता है, बाल की अवस्था कह सकते हैं, जब बाल की अवस्था में होता है तो 350 हो जाती है। जब वो पूरा तैयार हो जाता है, जब स्वस्थ मनुष्य हो जाता है, उस समय इसकी संख्या 206 रह जाती है। ये तीनों को नोट कर लेना। इसने 300 इसलिए लगाई है क्योंकि इसने 270 300 कोई ऑप्शन नहीं था इसलिए, क्योंकि मैं कंफ्यूज हो रहा था कि इसने 270 क्यों लगाई है, क्योंकि 350 क्या है बालक अवस्था में होती है, तो ये तो वो लगाते हैं, 206 पूर्ण अवस्था में होती है। तो आप इस तरीके से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है अस्थियों में पानी की मात्रा कितनी होती है। मैंने आपको बताया था कि 25% पानी की मात्रा होती है, तो यहाँ देखो दे रखा है 20 से 25, 20 से 30% के बीच में दे रखा है, इसके बीच में होगी। तो हड्डियों में कितना पानी होता है, तो आपको के पच्चीस, बीस से तीस, मतलब कि 25% होता है। बाकी बाकी क्या होता है, कैल्शियम भरा होता है ठोस करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन वो कह रहा है भीतरी अंगों को कौन सा तंत्र सहारा देता है। भीतरी कोमल तंत्र को कौन, जैसे कोमल कोमल अंग कौन कौन से, जैसे हृदय हो गया, लीवर हो गया, लंग्स हो गया, इनके लिए कौन देता है, कंकाल तंत्र देता है। यहाँ कह रहा है अस्थि पिंजर क्या कार्य क्या होता है, वही मैंने अभी आपको ऊपर बताया, यही सब कार्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हड्डियों के निर्माण हेतु कौन सा खनिज तत्व मुख्य है। अब हड्डियों का निर्माण में कौन सा बनाता है, कैल्शियम, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कैल्शियम होता है, ठीक है, कैल्शियम। और रक्त के लिए, रक्त स्रवण को रोकने के लिए विटामिन के और कैल्शियम दोनों यूज होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हड्डियों में सबसे अधिक कौन सा लवण पाया जाता है, तो कैल्शियम फास्फेट। हड्डी के अंदर जो सबसे ज्यादा लवण पाया जाता है वो कैल्शियम फास्फेट होता है, याद रखिए फास्फेट होता है, कैल्शियम फास्फेट, ठीक है। या अगर अस्थियां किसका संचयन कर स्थान है, मतलब कि अस्थियां किसका संचयन स्थान है, जो कैल्शियम का, किस तरीके से किससे बनी होती है, तो कैल्शियम से, ये कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि अस्थि पिंजर कितने प्रकार की अस्थियों से बना होता है। जो अस्थि पिंजर होता है, अस्थि पिंजर का मतलब होता है कि वो कंकाल कितने प्रकार की हड्डियों से बनकर बना होता है, तो वो होता है चार प्रकार की हड्डियां होती है पूरे कंकाल में, ठीक है। वो मैं बाद में मेंशन करूंगा कौन कौन सी होती है। यहां देखिए, यह कह रहा है स्टेपिज अस्थि शरीर के किस भाग में पाई जाती है, तो कान में। ये सबसे छोटी होती है स्टेपिज। जो स्टेपिज अस्थि होती है, स्टेपिज स्टेपिज हड्डी जो होती है वो सबसे छोटी होती है।
स्टेपिस जो हड्डी होती है वो सबसे छोटी होती है, ये कान में पाई जाती है, ठीक है। और फीमर हड्डी लंग्स, पैर में पाई जाती है, ठीक है, रांग में से बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है अस्थियों में मुख्य मुख्यतः क्या उपस्थित हो रहता है? तो जो अस्थि है उसमें मुख्यतः क्या उपस्थित होता है, होता क्या है? तो मैंने बताया, तो मैं देखो यहाँ का अस्थि मुख्यतः जो उपस्थित रहता है वो क्या होता है, तो यहाँ तो उन्होंने यहाँ देखिए ऑप्शन हमारा बीस राइट होगा, क्योंकि कैल्शियम फास्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट ये दोनों हमारी हड्डियों के अंदर होता है, तो ऑप्शन नंबर बी को लॉक करना, कैल्शियम होता है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, बाकी पार्ट थ्री में हम वीडियो को देखेंगे और जो होगा पार्ट टू हम यहाँ एंड करते हैं। और बाकी पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए जो प्रोसेस मैंने बताई है paper hacker dot in website पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और सारी नोट्सों को देख सकते हैं। क्लास हमारी डेली चल रही है, आप अटेंड करिए। मानव शरीर की सबसे लंबी और मजबूत अस्थि कौन सी है? तो आपको बताया वो है फीमर। फीमर जो है वो सबसे लंबी होती है और सबसे मजबूत होती है, जो हमारे पैर में पाई जाती है फीमर हड्डी। और मैंने ऊपर बताया था आपको जो स्टेपिस हड्डी होती है वो कान में पाई जाती है, जो सबसे छोटी हड्डी होती है। ये दो नाम पूछता है। बाकी मैं हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय।